तो हेलो दोस्तों, welcome to FireEyes Gaming YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले टॉप सिक्स short range की गन्स विदाउट स्किन। भाई जी हाँ, विदाउट स्किन। तो इस वीडियो का आपको एंड तक देखना है क्योंकि इस वीडियो में मैं किसी भी स्किन के बारे में बात नहीं करने वाला। बिना गन स्किन के ऐसी टॉप सिक्स कौन सी गन है जो कि short range के अंदर काफी ज्यादा ओवर पावर बन जाती है और काफी ज्यादा खतरनाक डैमेज के साथ साथ बहुत ही आसानी से एनिमी को मार के गिरा देती है। तो गाइस वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, आपके लिए ये वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और साथ ही में गाइस इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और साथ ही मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में short range की कुछ ऐसे tips and tricks दूंगा जिससे कि भाई आप short range के किंग ही बन जाओगे, भाई किंग ही बन जाओगे। और जो यहाँ पे टॉप सिक्स वेपन्स का मैंने यहाँ पे लिस्ट बनाया वो गाइज मैं अपने खुद के ओपिनियन और साथ ही में टूर्नामेंट या फिर ऐसे रैंक मैचेस में जो भी ज्यादातर प्लेयर यूज करते या फिर यूज करना प्रेफर करते उन सारी गन्स के अकॉर्डिंग बनाए। तो गाइज आप अपना best gun या फिर आप किस गन को यूज करना प्रेफर करते हो या फिर आप कौन सा गन यूज करते हो, प्लीज नीचे कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना। आज के वीडियो का लाइक हम रखते हैं सिक्सटी के लाइक्स का। I hope आप लोग कंप्लीट कर दोगे। चैनल पर अगर नए हो, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल नहीं देखा था या फिर अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई नीचे आपको एक रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, उस सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके उसके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दो ताकि इस तरह की वीडियोस जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। मेरा नाम है प्रथम, आप लोग देख रहे हो FireEyes Gaming YouTube channel. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज बता दूं, आप लोगों में से काफी ज्यादा बंदे बोलते कि हमें डायमंड दे दो, हमें डीजे आलोक दे दो, हमें ये दे दो, वो दे दो। तो यार आज आपके लिए एक एप्लीकेशन लेके आऊं जिसका नाम है विंजो गोल्ड। गाइस इस एप्लीकेशन में होता है ऐसा है कि आपको यहाँ पे काफी ज्यादा फ्री गेम्स देखने को मिल जाएंगे। फ्री गेम्स खेल के आप यहाँ पे काफी ज्यादा पैसे कमा सकते हो और साथ ही में गाइस आप यहाँ पे free fire के टूर्नामेंट भी खेल सकते हो। free fire के टूर्नामेंट खेल के भी आप यहाँ पे पैसे कमा सकते हो। साथ ही में आप अपने दोस्तों को रेफर करके और भी ज्यादा पैसे कमा सकते हो। भाई इतने सारे तरीके हैं पैसे कमाने के और आप यहाँ पे जितने भी पैसे जीतोगे सीधे आप अपने पेटीएम या फिर बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी कर सकते हो। यहाँ पे हर रोज दस डीजे आलोक का गिव अवे होता है। सिंपली आपको डीजे आलोक की गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तीन गेम्स आपको प्ले करनी है। तीन गेम्स खेलते ही आप यहाँ पे डीजे आलोक की गिव अवे में पार्टिसिपेट कर लोगे और अगर आपका लक रहा तो आप यहाँ पे डीजे आलोक भी जीत सकते हो। साथ ही में गाइस आप इस एप्लीकेशन के अंदर free fire के डायमंड्स भी परचेस कर सकते हो, वो भी कम पैसों में। भाई इतनी सारी चीजें आप एक ही एप्लीकेशन के अंदर कर सकते हो। भाई जल्दी से जाओ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डाउनलोड करो इस ऐप को और ज्यादा से ज्यादा गेम्स खेलो और पैसे कमाओ। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बढ़ते हैं हमारे टॉप सिक्स गन्स की। और जी हाँ गाइस नंबर सिक्स पे मैंने यहाँ पे रखा है एम ए जी सेवन और डबल वेक्टर को। जी हाँ, ये गन जब स्टार्टिंग में आई थी, मतलब एम ए जी सेवन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, डबल वेक्टर जब स्टार्टिंग में आया था भाई क्या ही खतरनाक डैमेज दे रहा था, क्या ही खतरनाक डैमेज दे रहा था, बिल्कुल घातक गन बन गया था। बट अपडेट के बाद गरेना ने इसका जो डैमेज है उसको थोड़ा सा कम कर दिया है, जिसकी वजह से इस गन को मेरे को नंबर सिक्स पे रखना पड़ा। अगर आप अभी डबल वेक्टर यूज करते हो तो क्या होता है, आप यहाँ पे अपने स्क्रीन के सामने देख सकते हो कितना कम डैमेज, भाई इतना कम डैमेज कोई गन देता है क्या? नहीं मेरे को ये बताओ, इतना कम डैमेज भाई।
और मैं हैरान हूं जी,
बाकी गाइज MAG7 भी बहुत ही घातक गन है, आप इससे बहुत ही अच्छे से बंदों को मार सकते हो। बट इसमें एक डिसएडवांटेज है कि इसका जो रेट ऑफ फायर है वो बहुत ही ज़्यादा है और इसका जो एक्यूरेसी है वो बहुत ही कम है भाई। इतना ज़्यादा रिकॉइल करता है ना, आप इसको हैंडल ही नहीं कर पाओगे, आप इसको संभाल ही नहीं पाओगे, जिससे कि ये गन से आप मतलब एक एनिमी को भी नॉक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। बट हाँ, अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आप बहुत ही आसानी से एनिमीज को मार सकते हो इस गन से। बट अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो और आप डायरेक्टली MAG7 लेके उतर गए हो सोलो वर्सेस स्क्वाड या फिर सोलो वर्सेस सोलो के ही मैदान में, तो भाई आप एनिमीज को नहीं मार सकते। तो MAG7 gun को चलाने के लिए आपको प्रैक्टिस की जरूरत है। साथ ही में गाइस डबल वेक्टर तो मैं मतलब भूल ही जाऊँ भाई, डबल वेक्टर भी था कभी, क्या ही गन था भाई और क्या से क्या बना डाला। आप छोड़ो गाइस, अब बढ़ते हमारे नंबर फाइव की और उससे पहले आप कमेंट करके बताना कि डबल वेक्टर पहले की तरह आपको लगता है या फिर डबल वेक्टर आपने चलाना छोड़ दिया है।
गजब बेइज्जती है।
नंबर फाइव पे मैंने रखा है यहाँ पे थॉमसन गन। भाई क्या ही गन है, नहीं मतलब क्या ही गन है भाई, क्या ही ड्रैग लेवल है। हल्का सा ड्रैग करो हेड के ऊपर एम और हेडशॉट पे हेडशॉट भाई, इतना खतरनाक गन कैसे नहीं मतलब कैसे भाई, MP40 को टक्कर देने लायक उससे भी बेटर आप गन बोल सकते हो। बट इसका एक छोटा सा डिसएडवांटेज है कि ये बिल्कुल ही short range में रिकॉइल करता है भाई, ये क्या लॉजिक है, नहीं मतलब बिल्कुल ही short range में रिकॉइल। अब गाइस करता है तो करता है, मैं करूँ तो करूँ क्या, ये बताओ। इस गन से आप हल्का सा मिड रेंज में बहुत ही ओपी वाला ड्रैग हेडशॉट मार सकते हो और इस गन से आप पूरे स्क्वाड को क्या आठ आठ बंदों को एक साथ खत्म कर सकते हो। जी हाँ गाइस, बहुत ही खतरनाक गन है, आप यहाँ पे देख सकते हो अपने स्क्रीन के सामने क्या ही हेडशॉट पड़ रहे हैं और क्या ही हेडशॉट पड़ रहे हैं। बढ़ते हमारे नंबर फोर वाले गन की ओर। तो मैंने नंबर फोर पे रखा है M1014 को। जी हाँ गाइस, बहुत ही खतरनाक गन हुआ करता था एक टाइम पे, बट जैसी M1887 यानी कि दो गोली वाला शॉटगन गेम के अंदर आया, इसका क्रेज जो है बिल्कुल ही खत्म हो गया और इस गन को बहुत से लोगों ने चलाना छोड़ दिया। तो गाइस उसके बाद से बहुत ही कम बंदे इसका यूज करते, बट फिर भी ये गन अभी भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। बट इसका एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज है, एक नहीं भाई दो से तीन डिसएडवांटेज है कि ये बिल्कुल ही close range में चलता है, बिल्कुल ही short range में चलता है। और साथ ही में ये जो गन है बहुत ही ज्यादा रिकॉइल करता है, दो से तीन गोली आप फायर करोगे उसके बाद इसका एम जो है बहुत ही बड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से एनिमी के ऊपर एम कनेक्ट नहीं होता है, इधर उधर मिसफायर होता है। तो गाइस इसकी वजह से इसको मैंने ऊपर रखा, इतना ऊपर बढ़ना, ये नंबर वन पे रहता भाई। अगर इस गन का रिकॉइल नहीं होता तो भाई ये नंबर वन पे रहता, क्योंकि इसमें आपको छह बुलेट्स मिलती है विदाउट गन स्किन, छह गोली आप एक साथ मार सकते हो, आपको रिलोड भी नहीं करना पड़ेगा। तो ये बहुत ही खतरनाक गन होता अगर M1887 की तरह इसका भी रिकॉइल नहीं होता ना भाई, खतरनाक गन होता, लिटरली बता रहा हूँ। बट अब इसका रिकॉइल है तो हम करें तो करे क्या, ये बताओ। साथ ही में इसका जो रिलोड स्पीड है, रिलोड स्पीड बहुत ही ज्यादा कम है, बहुत ही ज्यादा टाइम लगता है रिलोड होने में, जिसकी वजह से आपने अगर किसी एनिमी को छह गोली मार भी दिया तो भी उसके बाद ये गन रिलोड होने में बहुत ही ज्यादा टाइम लेगा और जब तक ये रिलोड होगा एनिमी आपको मार के खत्म भी कर देगा। ओके, तो इसलिए इसको नंबर फोर पे रखा है गाइस। आप अपना ओपिनियन बताना सभी गन्स के बारे में, आप अपना ओपिनियन बताना कि कौन सा गन कहाँ पे बेस्ट है, कौन सा गन आप यूज करते हो, क्या होता है गाइस, सारा कुछ कमेंट कर डालो भाई। कमेंट बॉक्स आपका ही है, इतना कमेंट करो, इतना कमेंट करो कि स्पैमर्स नहीं दिखने चाहिए भाई, मैं बता रहा हूँ स्पैमर्स नहीं दिखने चाहिए। कमेंट बॉक्स को भर दो अच्छे अच्छे कमेंट से। ओके, अब बढ़ते हमारे टॉप थ्री यानी कि नंबर थ्री वाले गन की और नंबर थ्री पे मैंने यहाँ पे रखा है MP को। अब आप लोग सोच रहे हो कि नंबर टू और नंबर वन पे कौन सा गन है भाई, सभी गन तो मैंने यहाँ पे बता दिए भाई, रुको जरा, सब्र करो, वीडियो को एंड तक देखो, काफी ज्यादा मजा आने वाला है। और लास्ट में जो टिप्स एंड ट्रिक देने वाला हूँ ना भाई, काफी ज्यादा यूजफुल और काफी ज्यादा खतरनाक होने वाली है, तो देखते रहो बस। एमपी फोर्टी गाइस काफी ज्यादा ओपी गन है, बट स्किन के साथ और स्किन के बिना चलाने में ना जमीन आसमान का फर्क है, लिटरली बता रहा हूँ। एमपी फोर्टी को जब मैंने पोकर वाला चलाया या फिर जो अभी नया आया उसको चलाया, उसके बाद भाई बिना गन स्किन से चलाया तो भाई उस टाइम मेरे को एहसास हुआ कि बिना गन स्किन वालों के मन में मतलब अंदर क्या बीतती है। मैं लिटरली बता रहा हूँ भाई, दिल से बुरा लगता है, इतना कम डैमेज और इतना कम रेंज भाई, आप अपने स्क्रीन के सामने देख सकते हो कितना कम डैमेज दे रहा है, छह का डैमेज कोई गन देता है। मेरे को ये बताओ, इतना short range में, रेंज भी ज्यादा नहीं है, एनिमी के पास दो का वेस्ट है, बट इतना कम डैमेज कैसे? तो गाइस इसलिए एमपी फोर्टी को मैंने टॉप थ्री पे रखा है, वरना ये गन भी नंबर वन पे आना चाहिए था। आपके पास एमपी फोर्टी का कोई स्किन है या फिर नहीं, कमेंट बॉक्स में बताओ। अब गाइस इसके कुछ एडवांटेजेस के बारे में बात करते हैं। ड्रैग हेडशॉट, जैसा कि आपको पता है एसएमजी के जितने भी गन्स है ड्रैग हेडशॉट बहुत ही ओपी लगता है उन सब में। उसी तरह एमपी फोर्टी से भी आप बहुत ही आसानी से ड्रैग हेडशॉट मार सकते हो। सिंपली आपको कुछ नहीं करना, स्मूथली भाई हल्का सा ड्रैग करना अपने फायर बटन को, बहुत ही आसानी से ड्रैग हेडशॉट पड़ जाएगा। ओके, इसको यूज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मतलब एनिमी से ज्यादा दूर भी नहीं जाना, ज्यादा पास भी नहीं जाना, ठीक है। एक एवरेज डिस्टेंस आपको मेंटेन करके एनिमी को मारना है जिससे आप मार पाओगे। इतना भी दूर मत चले जाना कि डैमेज ही ना पकड़े, इतना भी पास मत चले जाना कि एनिमी एम टेन फोर्टीन से आपको मार के चला जाए, ठीक है। तो आपको एक एवरेज डिस्टेंस मेंटेन करना है और आपको ऑलवेज हल्का सा ड्रैग करके हेडशॉट लेने की कोशिश करनी है, बिकॉज जितने भी गन्स है ना, आप इनके बॉडी शॉट्स पे तो डिपेंड नहीं रह सकते, आपको हेडशॉट मारना ही पड़ेगा। बिकॉज एनिमी के पास क्या होगा, वेस्ट होगा, तीन का चार का वेस्ट अगर हो गया तो एनिमी को बिल्कुल ही डैमेज नहीं पड़ेगा। और भाई बॉडी शॉट से आप एनिमी को नहीं मार सकते, विश्वास करो नहीं मार सकते भाई। तो आपको हेडशॉट मारना ही पड़ेगा, हल्का सा ड्रैग करना भाई, ज्यादा दिक्कत भी नहीं आती। कुछ दिन तक प्रैक्टिस करोगे हेडशॉट के भी आप बहुत ही ओपी वाले प्लेयर बन जाओगे। बढ़ते हमारे नंबर टू पे जो हमने गन रखा है उसका नाम है एम पी फाइव एक्स। जी हाँ गाइस, एम पी फाइव एक्स भाई एम पी फाइव का स्पेशल जो बूस्टर होता था, बूस्टर या फिर जो भी बोलते वो स्टार्टिंग में पहले क्या होता था, उसको हमको अलग से ढूंढ के लगाना पड़ता था, बट अब इन बिल्ड आ रहा है, मतलब एम पी फाइव के अंदर ही आ जा रहा है वो वाला अटैचमेंट, और एम पी फाइव एक्स उसका नाम हो जा रहा है गन का नाम। तो गाइज ये जो गन है ना भाई, इतना ज़्यादा ओवर पावर है भाई, हर एक टूर्नामेंट में हर एक बंदे के पास, नहीं हर एक बंदे के पास तो नहीं, बट यार ज्यादातर बंदे टूर्नामेंट्स में एम पी फाइव एक्स को यूज कर रहे हैं, साथ में ए डब्ल्यू एम के साथ भी एम पी फाइव एक्स बहुत ज्यादा यूज हो रहा है। और गाइज एम पी फाइव एक्स भाई एम पी फोर्टी से बेटर गन है, लिटरली भाई मैं बता रहा हूँ एम पी फोर्टी से बहुत ही ज्यादा बेटर गन है। आप यहाँ पे डैमेज देख सकते हो, आप यहाँ पे रेंज देख सकते हो, आप मिड रेंज में भी चले जाओगे ना तो भी ये गन डैमेज नहीं छोड़ती, बहुत ही अच्छा खासा डैमेज देती है। और गाइज बहुत ही ओवर पावर गन है, इसलिए इसको नंबर टू पे रखा है। अब आप लोग सोच रहे होगे नंबर वन पे कौन सा गन है, तो नंबर वन पे गाइज एम एटीन एटी अब नंबर वन पे M1887 रखने का रीजन ये है कि गाइस ये जो गन है स्टार्टिंग से लेके अब तक भाई ओवर पावर गन है। ज्यादातर बंदे इसको यूज करते यूज करते भाई वो अलग बात है, ठीक है, बट ये गन का आपको कुछ अच्छी बातें बताता हूँ। देखो सबसे पहले ये जो गन है एक फायर में, मतलब एक बार अगर ये गन फायर करता है दस गोली भाई निकालता है, दस गोली जाके एनिमी को लगेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो। क्या आपको ये बात पहले पता था? क्या आपने कभी इनके ऊपर ध्यान दिया था कि ये दस गोली एक बार में फायर करता है भाई? और एक एक गोली का डैमेज देख सकते हो आप, सेवनटीन का डैमेज, मतलब एक फायर में ये एक सौ सत्तर का डैमेज देता है भाई, वन सेवेंटी का डैमेज देता है एक फायर में। और अगर दो फायर कर दिया तीन सौ चालीस का डैमेज, मतलब भाई बंदा दो फायर में बिल्कुल खत्म है। बट इसको चलाना बहुत ही ज्यादा हार्ड भी नहीं होता है, हार्ड भी नहीं होता है, बट यार थोड़ा सा तो हार्ड होता है। आपको जितने भी शॉटगन है ना सबको चलाना थोड़ा सा तो हार्ड होता है। वो क्यों होता है आगे के टिप्स एंड ट्रिक्स में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आप कुछ इसके एडवांटेजेस को जानो। इससे ड्रैग हेडशॉट बहुत ही ओपी लगते हैं। जी हाँ भाई, शॉटगन से भी ड्रैग हेडशॉट लगते हैं। पहला गोली बॉडी पे, फिर आपने ड्रैग किया तो वो हेड पे। और गाइस वन टैप की तो क्या ही बात बोलूं, वन टैप भी बहुत ओपी लगती है। और भाई दो गोली में आप किसी भी एनिमी को बहुत ही आसानी से मार सकते हो, बट दो गोली में भी कभी कभी बंदा नहीं मरता है, तो उसकी भी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको आगे वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। ये थी हमारी टॉप सिक्स गन की लिस्ट। और हाँ, बहुत से लोग बोलेंगे कि यूएमपी को क्यों नहीं लिया, P90 को क्यों नहीं लिया, और गाइस स्पास को क्यों नहीं लिया। तो गाइस यूएमपी का जो रिकॉइल है बहुत ही ज्यादा है, स्पास जो है उसको आपको टैप टैप करके चलाना पड़ता है। सभी गन में कुछ अच्छी बातें हैं तो कुछ डिसएडवांटेज भी है, इसलिए गाइस कोई भी गन free fire के अंदर बुरा या अच्छा नहीं है, सभी गनों में कुछ अच्छाई या फिर कुछ बुराई जरूर है। इसलिए गाइस आपको जोन सा भी गन पसंद है, आपको जिस गन में भी जिस गन को आप अच्छे से चला पाते हो भाई उसी गन को यूज करो, इसी गन के लिए हेट नहीं है, सभी गन बेस्ट है। ओके, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है भाई जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, काफी ज्यादा ओपी वीडियोस इस चैनल पे आपको देखने को मिलती रहती है। अब बढ़ते हैं हमारे short range के कुछ खतरनाक टिप्स एंड ट्रिक्स की ओर। सबसे पहला टिप गाइस आपको क्या करना है भाई, तुम मेरी किडनी ले लो बट एक काम कर दो, बस एक काम कर दो, हायाटो की एबिलिटी, हायाटो का जो स्किल है ना उसको जरूर लेके खेलना, क्योंकि उससे क्या होता है ना, अगर एनिमी आपको कुछ डैमेज देता है, मतलब टेन परसेंट डैमेज देता है, मतलब अगर आपका हेल्थ होता है टू हंड्रेड का, तो एनिमी अगर आपको ट्वेंटी का डैमेज देता है, उसके बाद भाई आप एनिमी के वेस्ट के आर पार मार पाओगे भाई। अगर एनिमी ने चार लेवल का वेस्ट पहना है कोई फर्क नहीं पड़ता, एनिमी के वेस्ट के अंदर तक आप मार पाओगे, जिससे कि जो डैमेज है वो काफी ज्यादा पड़ेगा। यही वजह है एम एटीन एटी सेवन से आप काफी आसानी से दो गोली में बंदे को मार सकते हो भाई, वेस्ट का कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा। देख सकते हो आप अपनी स्क्रीन के सामने, यहाँ पे मैंने फायर किया कितना कम डैमेज पड़ा। अब एनिमी ने मेरे को दस परसेंट से ज्यादा डैमेज दे दिया, अब देखो मैंने मारा कितना ज्यादा डैमेज ले रहा है। समझ रहे हो कुछ, समझ रहे हो क्या हो रहा है यहाँ पे? अच्छे से देखो इस क्लिप को और समझो, ठीक है। अब गाइस बढ़ते हैं हमारे टिप नंबर टू की ओर। शॉर्ट गन भाई एम ए जी सेवन हो गया, एम टेन फोर्टीन हो गया, एम एटीन एटी सेवन हो गया, स्पास बारह हो गया, जितने भी शॉर्ट गन है यूज करना बहुत ज्यादा हार्ड है। जी हाँ, बट अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो भाई बहुत ही खतरनाक है। एम एटीन एटी सेवन बहुत ही ज्यादा खतरनाक गन है, बट कुछ बंदे बोलेंगे कि ये हमसे अच्छे से चलती नहीं है। भाई क्यों नहीं चलती? क्योंकि आप प्रैक्टिस नहीं करते हो। एम टेन फोर्टीन भाई अभी भी उतना ही घातक गन है, एम टेन फोर्टीन अगर आप अभी भी पाँच छह दिन अच्छे से प्रैक्टिस करते हो ना भाई, बहुत ही ओपी वाले प्लेयर बन सकते हो। अच्छे अच्छे बंदे को आप मार के गिरा दोगे। बस आपको कुछ नहीं करना, सिंपली आपको ट्रेनिंग में जाना है। ये जो आपको पुतला खड़ा दिख रहा है एडम चच्चा, कुछ नहीं करना भाई, इसको आपको समझ लेना है कि ये एक एनिमी है और इसके ऊपर एम ले जाके आपको मारना है। बस कुछ नहीं करना, जंप करना इसको मारना है, जंप करना है इसको मारना है, जिससे कि क्या होगा, आपका जो एम है वो बिल्कुल ही परफेक्ट हो जाएगा। किसी भी एनिमी को रैंक मैच में, क्लैश स्क्वाड मैच में एम टेन फोर्टीन से, एम एटीन एटी सेवन से आप बहुत ही आसानी से मार सकते हो। तो गाइस शॉटगन के लिए आपको ये प्रैक्टिस करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। हो गया भाई, अब क्या देख रहे हो, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स दे दिए, और भी कुछ है तो वो अपकमिंग वीडियोस में दूंगा भाई। आज ही सब कुछ दे दूं तो भाई आप सब्सक्राइब क्यों करोगे, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। अपकमिंग वीडियोस काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाली है, तो सब्सक्राइब कर दो। वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, क्योंकि आपके दोस्त भी इस वीडियो को देख के कुछ ना कुछ तो सीख पाएंगे और साथ ही में जो हमारा चैनल है वो भी डाउन होने से बच जाएगा। इंस्टाग्राम पे अगर फॉलो नहीं किया है तो यार इंस्टाग्राम पे भी जाके जल्दी से फॉलो कर दो। और गाइस विंजो गोल्ड ऐप को डाउनलोड करना मत भूलना, जल्दी से जाओ डाउनलोड करो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। मिलता है किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।